Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. और हम लोग बात कर रहे हैं p-block के बारे में, और ये p-block का लास्ट लेक्चर है जो कि रिलेटेड है xenon से, xenon के कंपाउंड के फॉर्मेशन और उसके यूजेस के बारे में, इनर्ट गैसेस के यूजेस के बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे। ठीक है, तो p-block बड़ा यूनिट है, लगभग 20 के ऊपर ही लेक्चर इसमें लग रहे हैं, तो क्या ध्यान रखना है। बोरिंग भी लगा होगा बहुत सारा इसमें, लेकिन बोर नहीं होना है। जो कॉन्सेप्ट वाली चीज़ें हैं उनको एज इट इज़ करना है। तो कॉन्सेप्ट वाली चीज़ों को जब आप एज इट इज़ करोगे तो आपको इसके सभी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको इसमें आनंद भी आएगा। कुछ रिएक्शंस हैं जहाँ पे जो आपको डायरेक्टली याद रखना है, तो उन चीज़ों को याद करने की भी कोशिश करना है। जैसे क्लोरीन का NaOH से रिएक्शन है, दो स्टेप क्लोरीन का अमोनिया के साथ रिएक्शन है, ठीक है। तो इस टाइप की जो कुछ रिएक्शंस हैं उनको भी डायरेक्टली याद करने की कोशिश करना है। भले ही आप उसको पूरा बैलेंस्ड फॉर्म में ना करें, लेकिन किस में क्या बना है वो उस बात का हमको ध्यान रखना है। ठीक है, तो फाइनली हम लोग बात कर रहे थे इनर्ट गैसेस के बारे में। Helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन, ये इनर्ट गैसेस हैं। टोटल एटमॉस्फेयर में जो गैसेस हैं उसमें से 1% पार्ट जो है इनर्ट गैसेस का है। तो 1% पार्ट इनर्ट गैसेस का है एटमॉस्फेयर के अंदर जितनी भी गैसेस हैं उसमें से। ठीक है, तो ये, ये बात ध्यान रखना है। और इन इनर्ट गैसेस में आर्गन का कंपोजिशन इनर्ट गैसेस में सबसे ज़्यादा है, हाईएस्ट अमाउंट, हाईएस्ट परसेंटेज जो गैसेस मिलती हैं उसमें किसका है, आर्गन का। और रेडॉन एक ऐसी इनर्ट गैस है जो एटमॉस्फेयर में एब्सेंट होती है, जिसको हम रेडियम के डिसइंटीग्रेशन से ज़रूरत के समय पर रिकवर करते हैं या ऑब्टेन करते हैं। ठीक है, क्योंकि रेडॉन जो है वो कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज होता है। आर एन टू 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 के बारे में मैंने आपको बताया था कि वो कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज होता है। हीलियम का आयोनाइजेशन एनर्जी सबसे ज़्यादा है। हीलियम का आयोनाइजेशन एनर्जी जितने भी एलिमेंट हैं उसमें सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, इनर्ट गैसेस का, इनर्ट गैसेस के बारे में अगर बात करेंगे तो इनर्ट गैसेस में भी हीलियम सबसे ज़्यादा, डाउन साइड जाने पर कम होगी। और xenon की आयोनाइजेशन एनर्जी लगभग लगभग ऑक्सीजन के आयोनाइजेशन एनर्जी के बराबर होती है, इसलिए xenon में कंपाउंड फॉर्मेशन की टेंडेंसी होती है, इसलिए xenon मोस्टली कंपाउंड्स फॉर्म करता है इनर्ट गैसेस का। ठीक है, हीलियम, नियॉन और आर्गन का कोई भी रिपोर्टेड कंपाउंड नहीं है अभी तक। xenon का फर्स्ट डिस्कवर्ड कंपाउंड था P T X C F six, platinum xenon hexafluoride, जिसको नील वार्टलेट ने डिस्कवर किया था। नील वार्टलेट ने उसको रिपोर्ट किया था उस कंपाउंड को पहली बार। अगर रेडियो एक्टिव मटेरियल से ऑब्टेन के बेस पे हम उठाएं, जैसे हीलियम है तो फ्रैंकलैंड और लॉकियर ने उसको सोलर सिस्टम से डिस्कवर किया। सोलर सिस्टम में किसने डिस्कवर किया? फ्रैंकलैंड और लॉकियर ने। और आर्गान को डॉर्न ने और रेड और सॉरी आर्गान को रैलिग ने और रेडॉन को डॉर्न ने। बाकी सभी जो गैसेस हैं हीलियम इंक्लूडिंग हीलियम, तो हीलियम को रेडियो एक्टिव मटेरियल से ऑब्टेन किया था विलियम रैमसे ने, नियॉन रैमसे, क्रिप्टॉन रैमसे और xenon भी रैमसे ने डिस्कवर किया। विलियम रैमसे ने इन सब गैसेस को डिस्कवर किया था। तो क्या-क्या ध्यान रखना है, हीलियम को सोलर एटमॉस्फेयर में डिस्कवर किया फ्रैंकलैंड और लॉकियर ने। इसके बाद आर्गान को डिस्कवर किया रैलिग ने और रेडॉन को डिस्कवर किया डॉर्न ने। तो सब एक बार इनकी डिस्कवरीज भी ध्यान रखना है, ठीक है। और इसके बाद मैंने आपको बताया था कि नीचे जाने पर जब हीलियम से डाउन साइड जाएंगे तो पोलराइजिंग पावर बढ़ती है, दूसरे पोलर मॉलिक्यूल के कारण पोलराइजिंग पावर बढ़ती है और इस पोलराइजिंग पावर के बढ़ने के कारण इनर्ट गैसेस का सॉल्युबिलिटी और बॉइलिंग पॉइंट, सॉल्युबिलिटी और बॉइलिंग पॉइंट दोनों बढ़ जाता है। इनकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नेगेटिव में होगी, अगर इलेक्ट्रॉन डालना है तो एनर्जी कंज्यूम करना पड़ेगा, नहीं तो ये कोई इलेक्ट्रॉन नहीं लेते हैं। ऑक्टेट कंप्लीट है, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, इनर्ट गैस कहते हैं। कंप्लीट ऑक्टेट के कारण हम इनको क्या कहते हैं, इनर्ट गैस कहते हैं। अब बात करते हैं xenon के कुछ कंपाउंड्स के फॉर्मेशन के बारे में। तो xenon के कंपाउंड कैसे फॉर्म होंगे, क्या कंडीशन है और उनमें क्या इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, थोड़ी सी उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो xenon के तीन compound XeF2 xenon difluoride, XeF4 xenon tetrafluoride और XeF6 xenon hexafluoride, इनके फॉर्मेशन के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। वन बाय वन तीनों के फॉर्मेशन पर बात करते हैं, ठीक है। XeF2 xenon difluoride, XeF4 xenon tetrafluoride और XeF6 xenon hexafluoride. तो पहले देखते हैं तीनों का फॉर्मेशन। तो one by one compounds of xenon, compounds of xenon, xenon के कंपाउंड लो आयोनाइजेशन एनर्जी के कारण xenon में कंपाउंड बनाने की टेंडेंसी रहती है। तो Xe xenon gas with fluorine gas, Xe plus F2, दोनों कैसे हैं, गैस स्टेट में है। Xe gas F2 gas, 400 degree centigrade का टेम्परेचर, 400 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर और लगभग वन बार प्रेशर, वन बार प्रेशर पर ये कन्वर्ट हो जाएगा XeF2 xenon डाइफ्लोराइड सॉलिड के अंदर। XeF2 का क्रिस्टल बन जाएगा यहाँ पे, है ना, XeF2 crystal का फॉर्मेशन करेगा। इसी तरीके से xenon gas plus fluorine gas, तो xenon गैस को फ्लोरीन गैस के साथ वन टू फाइव के रेशो में लगभग 600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर, 600 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर और 7 बार प्रेशर पर जब हम रखेंगे तब ये कन्वर्ट हो जाएगा XeF4 क्रिस्टल के अंदर, XeF4 क्रिस्टल्स का या सॉलिड का फॉर्मेशन कर लेगा, XeF4 सॉलिड क्रिस्टल्स बनाएगा, ठीक है। इसके बाद xenon का अगला कॉम्बिनेशन फ्लोरीन के साथ, xenon fluorine 200 degree centigrade, 200 degree centigrade और 60 to 70 bar pressure, 60 to 70 bar pressure, 60 to 70 bar pressure पर XeF6 क्रिस्टल में कन्वर्ट हो जाएगा, XeF6 सॉलिड बना लेगा, ठीक है। तो this is the formation method of halides fluoride of xenon, fluoride of xenon. तो xenon फ्लोरीन के साथ XeF2, XeF4 और XeF6 अलग-अलग कंडीशन में बनाता है। इसके बाद XeF6 को बनाने के लिए एक और मेथड हम यूज कर सकते हैं। XeF6 is also prepared by action of XeF4 with O2F2, reaction of XeF4 with O2F2, मतलब ऑक्सीजन का फ्लोराइड, ठीक है। तो XeF4 को O2F2 के साथ 143 केल्विन, 143 केल्विन पर जब रखेंगे तब भी बन जाएगा xenon हेक्साफ्लोराइड। तो XeF4 प्लस O2F2, यहां से आपको 143 केल्विन पर कंपाउंड मिल जाएगा XeF6 प्लस XeF6 प्लस O2, ठीक है। तो there is another method for preparation of, another method for preparation of XeF6। ये XeF6 को बनाने का एक और मेथड देखा हमने, है ना। और ये तीनों जो कंपाउंड हैं XeF2, XeF4, XeF6, XeF6 are colourless crystalline solid, colourless, colourless crystalline solid, colourless crystalline solid, रंगीन, रंगहीन क्रिस्टली ठोस हैं, colourless crystalline solid, can sublime, और ये तीनों सबलाइम कर सकते हैं, इनमें ऊर्ध्वपातन का गुण पाया जाता है, कैन सबलाइम। ओके, अगली बात इससे रिलेटेड अगला पॉइंट क्या चीज आ रहा है, किसके बारे में ध्यान रखना है, तो ये जो <clears throat> कंपाउंड्स हैं xenon के जो सॉलिड क्रिस्टल्स बने हैं आर वेरी इजीली हाइड्रोलाइज। तो crystals are very easily hydrolyse, very easily hydrolyse, आसानी से हाइड्रोलाइज हो जाते हैं, very easily hydrolyse, very easily hydrolyse. ठीक है, तो देखो XeF2 xenon difluoride with water, तो xenon difluoride वाटर के साथ अगर हाइड्रोलाइज होगा विथ वाटर तो ये xenon में डिकम्पोज हो जाएगा, डिकम्पोज इनटू xenon, तो it is decompose into xenon, xenon difluoride is decompose into xenon. अब इसके बाद टेट्राफ्लोराइड को देखते हैं, XeF4, XeF4 xenon tetrafluoride. आपको बैलेंस्ड फॉर्म में याद करने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे प्रोडक्ट ध्यान रखिए। तो XeF4 H2O के साथ, वाटर के साथ हाइड्रोलाइज होगा तो कंपाउंड बनाएगा, then it give compound, then it gives compound Xe and XeO3। तो मेन इसका जो कंपाउंड है वो है XeO3, तो XeO3 बनाता है, XeO3 बनाएगा और xenon भी बनाएगा साथ में, तो it decompose with formation of xenon trioxide and xenon, xenon trioxide and xenon. ठीक है, तो xenon टेट्राऑक्साइड जो है वाटर के साथ रिएक्शन पर वाटर के साथ हाइड्रोलाइज होकर के क्या बनाएगा, XeO3 और xenon में डिकम्पोज हो जाएगा। अब XeF6 का डिकम्पोजिशन देखते हैं, XeF6, तो XeF6 with water, XeF6 with water, तो XeF6 को अगर हम वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो ये भी XeO3 बनाएगा, XeO3, XeO3। तो सीधे सीधे याद रख लीजिए, xenon डाइफ्लोराइड hydrolysis पर क्या बनाएगा, xenon, xenon tetroxide, sorry tetrafluoride और xenon हेक्साफ्लोराइड hydrolysis पर क्या बनाते हैं, XeO3 बनाते हैं, सीधे सीधे, है ना, XeO3 और साथ में HF। तो this is Hydrolysis with water, बहुत ही कम अमाउंट में आसानी से जो क्रिस्टल्स हैं वो वाटर के साथ हाइड्रोलाइज हो जाते हैं, तो crystals are easily hydrolyse with water. अब एक और <clears throat> बात करते हैं, partial hydrolysis of XeF6, partial hydrolysis of XeF6, partial hydrolysis of XeF6। अगर X, XeF6 को हम पार्शियली हाइड्रोलाइज करते हैं तो क्या कंपाउंड बनेगा? तो दो अलग-अलग डिफरेंट रिएक्शन है, उसको देख लेते हैं। F, XeF6 plus water पहली, XeF6 plus water. अब ये रिएक्शन वाला जो पोर्शन रहता है इसमें थोड़ा सा याद करने का काम आता है, तो इसको याद करना पड़ेगा, है ना। तो XeO4 बनाएगा एक कंपाउंड, तो ये बनाता है XeOF4, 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 ठीक है, और HF release करेगा, HF with XeO4। एक और कंपाउंड बनेगा इसका XeO2F2 भी बनाता है। तो partial hydrolysis की दो रिएक्शन है, XeF6 plus water, तो then it gives XeO2F2, XeO2F2 और साथ में HF, hydrogen hydrofluoric acid, HF, ठीक है। तो partial hydrolysis पर XeF6 क्या-क्या बना के देगा? Partial hydrolysis पर XeF6 बनाएगा XeOF4 और XeO2F2। XeO3 colourless explosive solid, तो XeO3 के बारे में क्या ध्यान रखेंगे? Colourless explosive solid, colourless explosive, explosive solid, colourless explosive solid है X E F, XeO3, XeO3 is colourless explosive solid. और XeOF4, XeOF4 colourless volatile liquid, colourless, colourless volatile liquid, colourless volatile liquid के फॉर्म में मिलता है XeOF4, ठीक है। आगे अब अगली एक और प्रॉपर्टी पर बात करेंगे, combination with F minus ion acceptor, combination with, combination with fluoride minus ion acceptor, fluoride minus ion acceptor, ठीक है। तो नॉर्मली जो है xenon फ्लोराइड आयन एक्सेप्टर होगा और वो बनाएगा कैटायन, ठीक है। लेकिन एक जगह पर एक्स ई एफ सिक्स में अपोजिट होता है, तो वहां पे हम लोग ध्यान रखेंगे थोड़ा सा इसका। तो देखो X E F two xenon difluoride, अगर मैंने इसकी रिएक्शन के बारे में कहा फॉस्फोरस पेंटाफ्लोराइड पी एफ फाइव, तो ये बना देगा एक एक्स ई एफ प्लस और दूसरा जो हिस्सा बनेगा वो है पी एफ सिक्स माइनस। तो इस तरीके से कैटायोनिक और एनायोनिक फॉर्म में चेंज हो जाता है, ठीक है। X E F four plus S B F five, antimony pentafluoride S B F five, तो एस बी एफ फाइव के साथ बनाएगा X E F three positive और S B F six negative, ठीक है। इसके बाद अगर xenon हेक्साफ्लोराइड होगा और आप इसको मेटल फ्लोराइड के साथ ट्रीट करोगे, एम फॉर मेटल here, है ना, तो मेटल फ्लोराइड के साथ अगर इसको हम ट्रीट करेंगे तो ये बनाएगा M plus X E F six था तो सेवन माइनस, ठीक है। तो there is the different type of complex formation tendency with fluoride acceptors. तो फ्लोराइड एक्सेप्टर्स के साथ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड का फॉर्मेशन कर लेगा, ठीक है। अब उसके बाद आगे बात करते हैं, पहले बात कर लेते हैं इनके हाइब्रिडाइजेशन के बारे में। तो हाइब्रिडाइजेशन और ज्योमेट्री सब कुछ मैंने आपको पहले से बता के दिया है, उसमें कोई नई बात नहीं है। एक एक करके फिर से रिवाइज कर लेते हैं। X C F two xenon difluoride, तो xenon इसका सेंट्रल होगा एटम 54, पहले तो ये सीख लीजिए। तो कैसा हो जाएगा, five S two five P six, five P six, five S two और five P six, five P six, ये xenon का कॉन्फ़िगरेशन हुआ बैलेंस सेल का, जिसकी मुझे जरूरत है, है ना। अब ये five S two five P six की जो कंडीशन है, इसमें क्या हो रहा है, पूरे ऑर्बिटल अभी इसके पैक्ड हैं, कोई भी जगह इसके पास खाली नहीं है। और आपको प्रेजेंटली क्या काम करना है, दो फ्लोरीन जोड़ना है, तो दो फ्लोरीन जोड़ना है तो इट मीन्स दो जगह आपको खाली चाहिए, दो वैकेंट प्लेस चाहिए। तो हम एक्साइटेड स्टेट में ये हुआ ground state electronic configuration. What happens in excited state? Five S two, five P five और फाइव डी वन, ऐसा मैंने इसको चेंज किया जिससे कि मेरे दो फ्लोराइड को मैं जोड़ पाऊं। तो देखो फाइव एस टू, इस तरीके से जब हम जाते हैं बिल्कुल सिंपल तरीका बिना ट्रिक के, तो हमें सब पता होता है कि कहाँ पे कितना लोन पेयर है, क्या सिचुएशन है। तो देखिए यहाँ पे ज्योमेट्री कैसी आएगी, सब कुछ पता रहेगा आपको। ये हुआ। तो अब hybridization is clear, which type of hybridization is there? दो फ्लोरीन आएगी तो हाइब्रिडाइजेशन कैसा हो गया? S P three D, S P three D hybridized molecule होगा ये। और जब भी एस पी थ्री डी आएगा तो ज्योमेट्री हमें पता है कि वो ऐसा दिखना चाहिए। S P three D hybridized molecule triangular bipyramidal दिखता है, ट्रायंगुलर बाइपिरामिडल दिखता है। अब ट्रायंगुलर बाइपिरामिडल में कंडीशन क्या है? दो तो फ्लोरीन है और तीन इसके पास लोन पेयर है, तो आसानी से काउंटिंग हो रही है। एक लोन पेयर ये है, एक लोन पेयर ये है और एक लोन पेयर ये, तो there is three lone pair. तो तीनों लोन पेयर कहाँ चले जाएंगे? वन ट्वेंटी पे चले जाएंगे और दो फ्लोरीन यहाँ पे आ जाएगी। तो hybridization is what? S P three D, three lone pair in xenon. Okay, कभी कभी फ्लोरीन का भी काउंट पूरा कंबाइंड मॉलिक्यूल का काउंट करने के लिए बोलते हैं, तो फ्लोरीन में भी तीन लोन पेयर रहेगा, तो तीन तीन छह लोन पेयर वो वाले हो गए, तीन ये कुल मिला के नौ लोन पेयर हो गए, total nine lone pair is there. Okay, और 180 डिग्री का बॉन्ड एंगल है, लीनियर मॉलिक्यूल होगा, 180 डिग्री है तो, और जीरो डाइपोल मोमेंट होगा। ठीक है, तो this is about X C F two. अब बात करते हैं X C F four, one by one. X C F four बिल्कुल simple, five S two five P six. क्या काम करना है? चार फ्लोरीन जोड़ना है। तो यहां से हम सोचना शुरू करते हैं कि चार फ्लोरीन हमको जोड़ना है तो चार जगह हमको वैकेंट करनी पड़ेगी। अब चार जगह वैकेंट कैसे होगी? तो ये लिया मैंने five S two five P four, देखिए वन टू थ्री फोर, अब फाइव डी टू तक लेके गए। ठीक है, अब चार फ्लोरीन मुझे जोड़ना था, तो चार फ्लोरीन को जोड़ने के लिए मैंने जगह क्रिएट किया। अब हाइब्रिडाइजेशन मुझे बिल्कुल क्लियर है कि S P three D two hybridization है। The molecule, the hybridization of the molecule is X C, is S P three D two and S P three D two का नॉर्मल ज्योमेट्री कैसा होता है? Octahedral. But here what happens, दो लोन पेयर है आपके पास, two lone pair is there and four fluorides are there. तो जब चार कनेक्टिंग ग्रुप होते हैं और दो लोन पेयर होता है तो कैसा दिखती है geometry? Square planar. Now it is square planar with S P three D two hybridization having two lone pair और दो लोन पेयर भी है इसके पास। तो आसानी से चीज़ें सेकंड्स में कैलकुलेट हो जाती है परफेक्टली, जहां पर मिस्टेक का कोई चांस नहीं है और आपको सब पता है कि आप जो आंसर कर रहे हैं वो बिल्कुल क्लियर है। अब बात करते हैं एक्स सी एफ सिक्स के बारे में। X C F six, then क्या काम करना पड़ेगा, फिर से वही five S two five P six is the xenon. अब क्या करना है, छह फ्लोरीन जोड़ना है। तो what happens in excited state, five P three and five D three. Okay, now five P three, तो एक लोन पेयर बच रहा है, ये बात बिल्कुल क्लियर है। और फाइव डी के पास कितने इलेक्ट्रॉन गए, तीन, वन टू थ्री। तो हाइब्रिडाइजेशन इज क्लियर नाउ। छह फ्लोरीन हमने जोड़ दिया, तो there is the connectivity of the six fluorine. Okay, तो एक्स सी एफ सिक्स एक मॉलिक्यूल जो कि S P three D three hybridized होगा, उसको कैसा होना चाहिए, उसको पेंटागोनल बाइपिरामिडल होना चाहिए। It may be pentagonal bipyramidal if all the bonds are there, but there is a lone pair, so the geometry of the molecule is distorted octahedral. इसलिए इस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री कैसी होगी, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल होगी। हिंदी में इसको कहेंगे विकृत अष्टफलकी, अष्टफलक का थोड़ा सा बिगड़ा हुआ रूप, विकृत अष्टफलकी। तो there is S P three D three hybridization, S P three D three hybridization, one lone pair, एक इसके पास लोन पेयर भी है और distorted octahedral is the geometry. Okay, तो ये हुआ आपका अगला मॉलिक्यूल है एक्स सी एफ सिक्स। अब देखो और मॉलिक्यूल्स देखते हैं बचे हुए वाले, ताकि कोई भी चीज ऐसी ना रहे। एक्स सी ओ थ्री की बात अगर मैं करता हूं, अब हमको क्या सोचना है, अब हमको ये सोचना है कि ऑक्सीजन जोड़ना है डायरेक्टली, और ऑक्सीजन कौन सा बॉन्ड बनाएगा, अकेला होगा तो डबल बॉन्ड बनाएगा।
डबल बॉन्ड बनाएगा मतलब एक बॉन्ड बनाने के लिए कितनी जगह चाहिए? दो जगह चाहिए। उसमें एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, एक पाई बॉन्ड बनेगा। And only formation of sigma bond is included in hybridization. केवल सिग्मा बॉन्ड के फॉर्मेशन को ही हम हाइब्रिडाइजेशन में इंक्लूड करते हैं। तो xenon five S two five P six, अब क्या करना है, तीन ऑक्सीजन जोड़ना है आपको, तो छह जगह आपको वैकेंट चाहिए, क्योंकि तीन जगह पर सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा और तीन जगह पर पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। The pi bond formation side wise overlapping का रिजल्ट होता है। It is not included in hybridization, उसको हम हाइब्रिडाइजेशन में इंक्लूड नहीं करते हैं, तो ये भी नहीं रहेगा, ठीक है। तो देयर व्हाट हैपन्स, एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन और ये तीन ऑक्सीजन। तो answer is clear now. sp3 hybridized molecule है ये, और एक इसके पास लोन पेयर है और तीन इसके पास बॉन्ड पेयर हैं। अगर चारों बॉन्ड पेयर होते तो टेट्राहेड्रल होता, तीन बॉन्ड पेयर है तो पिरामिड हो जाएगा। तो it is a pyramidal molecule with sp3 hybridization. sp3 hybridized molecule होगा XeO3। Now the next XeO4, XeO, पहले XeO4 की बात कर लेते हैं। XeO4 तो एज सेम एज, अब आपको बात समझ में आ गई। तो five S two five P six is the xenon ground state. Excited state is what, चार ऑक्सीजन जोड़ना है, मतलब चार ऑक्सीजन जोड़ने का मतलब हुआ कि आपको आठ वैकेंट जगह चाहिए, और आठ वैकेंट जगह चाहिए तो five S one, five P three और फाइव डी थ्री तक कॉन्फ़िगरेशन को ले जाना पड़ेगा। And here is the molecule, five D three तक जाएगा कॉन्फ़िगरेशन। एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन और ये चार ऑक्सीजन, और चार ऑक्सीजन को, अच्छा तीन और एक चार हम बाहर लेके गए हैं, तीन और एक चार बाहर गया है जो कि पाई बॉन्ड बनाने में यूटिलाइज होगा। ओके, तो here is a tetrahedral geometry of XeO4। तो ये sp3 hybridized molecule है। Only the formation of sigma bonds the part of hybridization, ये बात हमको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात करते हैं अगला दो और मॉलिक्यूल के बारे में।
Two more molecule, that is XeO2F2, XeO2F2। अब इसको चेक करते हैं। तो देखिए क्या क्या कंडीशन ध्यान रखनी, दो फ्लोरीन सिंगल बॉन्ड से, दो ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से, two fluorine with single bond, two oxygen with double bond. तो दो और दो चार और दो छह जगह आपको खाली चाहिए। तो five S two, five P three और फाइव डी थ्री, तो सिक्स स्पेस आपको वैकेंट मिल रहे हैं, five S, five P three और फाइव डी थ्री। ओके, तो now five S two, five P three और फाइव डी थ्री। अब कनेक्टिविटी, एक फ्लोरीन, दो फ्लोरीन, एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तो hybridization is clear now. S P three D, S P three D hybridized molecule है, लेकिन दो ऑक्सीजन है और दो फ्लोरीन है, उसके साथ एक लोन पेयर भी है, तो सी सौ वाली ज्योमेट्री बनाएगा ये, है ना। S P three D hybridized molecule है X E O two F two. Clear? एक और X E O F four. अब इसके अलावा इतनी प्रैक्टिस के बाद तो आप किसी को भी बना दोगे। अब देखो, एक चार फ्लोरीन के लिए चार वैकेंट जगह, चार फ्लोरीन के लिए चार वैकेंट जगह, एक ऑक्सीजन के लिए दो वैकेंट जगह, उसमें से एक सिग्मा बॉन्ड। तो five S two, five P three और फाइव डी थ्री तक करके देखें। ओके, तो देखिए ये five S two, five P three और फाइव डी थ्री, यहाँ पे तीन और एक चार फ्लोरीन, एक ऑक्सीजन, एक उसका सिंगल, फाइव एस थ्री और फाइव पी थ्री और फाइव डी थ्री, सॉरी। तो एक फ्लोरीन, एक ही फ्लोरीन है, चार फ्लोरीन है अपने पास, चार फ्लोरीन और एक ऑक्सीजन। तो hybridization is what? S P three D two, S P three D two. अब S P three D two कैसा दिखता है? S P three D two दिखता तो ऑक्टाहेड्रल है, लेकिन कंडीशन क्या है? चार मेरे पास फ्लोरीन है, एक मेरे पास पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी बचा हुआ है और एक मेरे पास ऑक्सीजन भी बचा हुआ है। तो जब sp3d2 पर एक लोन पेयर रहता है तो the geometry of the molecule is square pyramidal. तो कैसा दिखता है? स्क्वायर पिरामिडल दिखता है। Square pyramidal is the geometry. कैसा दिखेगा? स्क्वायर पिरामिड दिखेगा, ठीक है। और हाइब्रिडाइजेशन तो क्लियर ही है sp3d2, और एक इसके पास रिजर्व्ड लोन पेयर इलेक्ट्रॉन भी है, one lone pair electron is also here. तो this is about the this is about the geometry of the compounds of xenon. ये xenon के कंपाउंड्स की ज्योमेट्री के बारे में भी हम लोगों ने बात किया। नाउ अब बात करते हैं यूजेस के बारे में। तो what are the uses of the inert gases? Inert gases के क्या यूजेस हैं उसके बारे में बात करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये ऐसा मत सोचेगा कि यूजेस इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है यूजेस इनर्ट गैसेस के। तो पहले helium, tyres of aeroplane, tyres of aeroplane, aeroplane के जो टायर्स हैं उसके अंदर, एरोप्लेन के टायर्स के अंदर भरी जाएगी helium gas, tyres of aeroplane. Okay, inertness के लिए नाइट्रोजन और हीलियम दोनों गैसेस इनर्टनेस के लिए भरी जाएगी ताकि लैंडिंग हो तो फटने के चांसेस ना रहे। Number two, mixture of helium and hydrogen, mixture of helium and hydrogen, helium और हाइड्रोजन के मिक्सचर को, हीलियम और हाइड्रोजन के मिक्सचर को डालते हैं बलून्स के अंदर, filled in balloons, filled in balloons. Balloons में भी हीलियम और हाइड्रोजन का मिक्सचर डाला जाता है। नंबर थ्री, सी डाइवर्स जो होते हैं, जिसको स्कूबा डाइवर भी कहते हैं, स्कूबा डाइवर्स, use a mixture of, इसको अस्थमा के पेशेंट को भी देते हैं, मतलब अलग से कोई मिक्सचर नहीं रहता है, ध्यान रखेंगे। तो फॉर स्कूबा डाइवर जो समुद्र के अंदर जाते हैं, जो पहाड़ी पे जाएँगे हाई अल्टीट्यूड पर, और जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं, सभी को हम हीलियम, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का मिक्सचर देते हैं। In a ratio of, in a ratio of, in a, in a composition of 11.7% of helium, 11.7% of helium, 56.2% of nitrogen और 32.1% of oxygen, 32.1% of oxygen का कंपोजिशन स्कूबा डाइवर्स, इसके बाद हाई अल्टीट्यूड पर जाने वाले लोगों के लिए, इसके बाद पेशेंट ऑफ अस्थमा के लिए, ताकि आसानी से रिस्पायरेशन हो सके। ठीक है, और बात खास ये रहती है कि नाइट्रोजन के कंपैरिजन में भी हीलियम ब्लड के अंदर लेस सोलूबल होता है। ठीक है, इसके अलावा और कौन-कौन से यूजेस हैं हीलियम के, उस टॉपिक पे बात करते हैं। What are the another uses of helium? तो थर्मामीटर से लो टेम्परेचर नापने के लिए यूज करते हैं, जहाँ पे आप जैसे जहाँ पे माइनस में टेम्परेचर है, माइनस चालीस, माइनस पचास, तो उस जगह का टेम्परेचर जो है मर्क्यूरी थर्मामीटर से नहीं लिया जा सकता है। तो लो टेम्परेचर वाले थर्मामीटर में यूज होती है हीलियम गैस, तो to obtain low temperature from thermometers. ठीक है, इसके बाद एक और बहुत important use, helium gas is used, helium gas is used, helium gas is used to produce, used to produce, used to produce and sustain, मतलब देने के लिए और उसको मेंटेन करने के लिए, used to produce and sustain, used to produce and sustain powerful superconductivity, powerful superconducting magnets, used to produce and sustain powerful, powerful superconducting magnet, superconducting magnet.
ओके, तो प्रोड्यूस करना और उसको फिर सस्टेन करना, दोनों powerful superconducting magnets which are essential part of, which are, which are essential part of, essential part of NMR spectroscopy. NMR जिसे हम क्रिस्टल्स वगैरह के बारे में पढ़ते हैं, NMR spectroscopy and, and MRI, MRI की जो मशीनें होती हैं वहाँ पे सुपर कंडक्टिविटी को प्रोड्यूस करना और उसको सस्टेन करना, मतलब उसको मेंटेन रखना, ये भी हीलियम का काम है। ठीक है, that is MRI is the magnetic resource imaging, magnetic resource imaging. तो एमआरआई के लिए भी इसको यूज करते हैं और एमआरआई का यूज क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए किया जाता है, क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए किया जाता है। जब से ये टेक्निक आया एमआरआई वाला, तब से बहुत ही सटीक डायग्नोसिस हो पाता है कि कहाँ पर क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, हाउंसफील्ड ने डिस्कवर किया था इसको। ठीक है, इसके बाद नियॉन। तो नियॉन का जो मेन यूज है वो है neon indication lamp, neon indication lamp, neon indication lamps कहाँ लगते हैं neon indication lamps? Railway signal और towers, railway signal, railway signals and towers पे हम यूज करते हैं नियॉन इंडिकेशन लैंप्स को। तो टावर्स पर आपने देखा होगा, अगर कभी ऊंचे टावर पर, मोबाइल टावर तो बहुत ही कॉमन हो गया है, तो वहाँ पर रेड लाइट रात को आपको जलती हुई दिखेगी, है ना, ताकि कोई भी एयरक्राफ्ट दूर से आ-, आके उससे टकरा ना जाए, इसलिए। इसके बाद आर्गन, तो आर्गन और नाइट्रोजन का mixture, argon plus nitrogen, electric bulbs और ट्यूबलाइट्स, इलेक्ट्रिक बल्ब्स के अंदर भरेंगे, electric bulbs and tubelights inert atmosphere देने के लिए। क्रिप्टॉन और xenon डिस्चार्ज ट्यूब में डालते हैं, डिस्चार्ज ट्यूब जिसमें एक्सपेरिमेंट करते हैं, डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर भरते हैं क्रिप्टॉन और xenon का मिक्सचर। और रेडॉन के बारे में तो पहले ही बता दिया था, बट फिर से यूजेस आया तो एक बार फिर radon 222 for treatment of cancer, treatment of cancer, cancer के ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है रेडॉन, तो फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर। तो these are the important uses of the inert gases. ये इनर्ट गैसेस के इंपॉर्टेंट यूजेस हैं और इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि इसके यूजेस इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। It is all about p-block element. और इसके बाद हम लोग डी और एफ करेंगे एंड देन कोऑर्डिनेशन। एक यूनिट हमारा बचा हुआ है मेटलर्जी, उस पर भी काम करेंगे। बचे हुए तो ये तीनों ही हैं, तो इन तीनों पे आप आगे काम शुरू करते हैं। Thank you.